एक बार एक लड़का एक आईस्क्रीम वाले के पास गया लड़के ने कहा भाईया एक आईस्क्रीम दे दो आईस्क्रीम वाले ने उसे आईस्क्रीम दी और वो उसे मज़े से खाने लगा फिर आईस्क्रीम खाने के बाद वो अपना वालेट निकालने लगा तब उसने देखा कि उसकी जेब से वालेट गायब था तब उसने आईस्क्रीम वाले से पूछा कि क्या मैं आपको कल पैसे दे सकता हूँ इससे पहले कि आईस्क्रीम वाला कुछ बोले साथ वाला व्यक्ति बोला कि नहीं भईया ये लोग ऐसे ही हैं ये आपके पैसे वापिस नहीं देंगे मैंने बहुत लोग ऐसे देखे हैं उस लड़के ने एक बार और रिक्वेस्ट करी पर फिर भी वो आईस्क्रिम वाला नहीं माना और जैसे ही वो उसे मारने आया उसी समय कोई अजनबी आया और उस व्यक्ति को बोला कि ये लो भईया शायद आपका पर्स वहाँ कहीं नीचे गिर गया था ये देखकर उसे बहुत खुशी हुई और बोला कि जरूरी नहीं कि हर व्यक्ति ऐसा ही हो कभी कभी किसी की कोई मजबूरी भी हो सकती है और ये सुनकर वो दोनों बहुत शर्मिंदा हो गए